वीवर्स स्वागत है आपका यूनिक मैडिसिन इस्टडी सीरीज की एक और नई वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम नोजिया एंड वामिटिंग के वारे में पढ़ेंगे तो जानेंगे नोजिया और वामिटिंग क्या होता है नोजिया और वामिटिंग की क्या क्या study करेंगे इसके बारे में जानेंगे आप कोई paramedical course कर रहे हैं या फिर आप general practice करते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफी helpful होने वाली है तो मेरे साथ वीडियो में लगतार बने रहे हैं वीडियो को skip बिल्कुल ना करें दोस्तो नोजिया और vomiting की अगर हम बात करें तो इसको हिंदी में जी घवराना बा उल्टी आना कहते हैं मतलब कि इसके हिंदी में जी घवराना या उल्टी आना कहा जाता है जैनरली अगर कोई general व्यक्ती है या कोई patient है वो अगर complain करता है कि उसको उल्टी आ रही है या फिर उसका जी घवरा रहा है तो इस condition को नोजिया या vomiting कहा जाता है अब ये नोजिया या vomiting किसलिए होता है इसके causes क्या होते हैं तो क्या कारण रहते हैं इसके तो इसके बारे में हम समझेंगे और जानेंगे कि क्या क्या कारण होते हैं और अगर किसी को नोजिया वॉमिटिंग आता है तो उनको sign on symptoms क्या रहते हैं तो infection या other cause यानि अगर किसी को कोई infection हुआ है या कोई other cause है जो की gastrointestinal contents का ओरली बहार आना यानि अगर किसी को नोजिया वॉमिटिंग होता है और उस समय जो उसका खाया पिया हुआ है व्यक्ति का या patient का वो उसका पेट से बहार आ जाता है orally मतलब oral root से मुख मार्क से मतलब कि मुँ के द्वारा तो उस condition को नोजिया या वॉमिटिंग कहा जाता है guys इसमें क्या होता है कि indigestion जब किसी को अपच हो जाती है इसमें जो food होता है वो इस टमक में digest नहीं हो पाता है और उस समय उल्टी के साथ बहार आता है तो ऐसी condition को भी vomiting यानि कि उल्टी कहा जाता है और ये जो condition होती है वो diarrhea के case में ज़्यादा देखने को मिलती है अब हम बात करेंगे कि इसके आखिर कौन कौन से cause हैं जो हो सकते हैं मतलब इसके क्या कारण है कि किसी को nausea vomiting आता है तो guys nausea का मतलब होता है जी घवराना और vomiting का मतलब होता है उल्टी आना मतलब कि उल्टी होना यानि कि बमन होना तो नोजिया और वामिटिंग दो अलग-अलग चीजे हैं नोजिया मतलब जी घबराना जिसमें कि व्यक्ति का जी घबराएगा वर उसको उल्टी नहीं आएगी और वामिटिंग का मतलब उल्टी आना तो किसी का पहले जी घबराएगा फिर उसको उल्टी आएगी तो that called उसको दोने चीजे हो रही है तो इसका क्या है कई एक reason हो सकते हैं इसको आने के तो पहले reason की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है ज्यादतर जो nausea और vomiting की समस्या होती है वो indigestion की वज़ा से होती है कि अगर कोई खाना खा लेता है ज्यादा खाना खा लेता है और उसको वो खाना फिर पच नहीं पाता है मतलब digest नहीं हो पाता है तो इसकी वज़ा से nausea vomiting होता है second cause की अगर हम बात करें तो motion sickness motion sickness क्या होता है कि जब भी कोई व्यक्ति कोई travel करता है आपने देखा होगा कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कार या बस में उल्टी करते हैं बट वाइक पे अगर वो चलते हैं तो उल्टी नहीं करते हैं यानि उनको nausea vomiting नहीं आता है traveling के दोरान और कुछ ऐसे patient होते हैं में उल्टी करते हैं बट जो जमीन पे जो vehicle चलते हैं उनमें उल्टी नहीं करते हैं जैसे कि बात करें कोई morning sickness की तो morning sickness क्या होता है morning का मतलब सुभा के समय और sickness का मतलब उनको sickness feeling होती है तो ये जो condition होती है वो pregnant lady में होती है तो pregnant lady में क्या होगा कि उनको सुभा के समय जो है morning sickness की problem रहेगी यानि कि उनको nausea और vomiting जो होगा वो सुभा के समय होगा और ये problem रहेगी pregnant ladies के लिए तो इसमें भ आता भी नहीं है क्योंकि सुबह सुबह खाली पेट होता है दोस्तों इसके अलाबा अगर हम बात करें तो कई बार क्या होता है कि कुछ दबाओं की बज़े से भी नोजिया वामिटिंग हो जाता है तो इसमें क्या होता है माली यह पेशेंट की कोई दबाई चल रही है और उ के साथ उसको किसी तरह का नोजिया वामिटिंग ना हो यानि उसकी कोई कमप्लेन ना हो और दोस्तों इन सभी कंडिशन के अलाबा अगर हम बात करें तो कुछ ऐसी कंडिशन बन जाती है जिसमें नोजिया वामिटिंग होता है जैसे कि अगर किसी को कोई इंफेक्शन अगर किसी को वाइरल गैस्ट्रो एंट्रेटाइटिस हुआ है या फिर गैस्ट्रिक रिटेंशन हो गया है तो समय भी दिक्कत आएगी गैस्ट्रिक रिटेंशन मतलब कि पेट में जो गैस है वो पास नहीं हो रही है गैस रुक रही है या फिर किसी को एक्यूट गैस्ट् final obstruction यानि आतों में रुकावट आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोग complain करते हैं कि उनको जो है gas बनती है gas पास नहीं होती है या फिर ऐसा फील होता है कि gas किसी भी बजा से आतों में रुक रही है तो इस condition में भी ultimately आ सकती है इसके अलाबा अगर किसी को food poisoning हुई है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहार खाना खाते हैं और उस समय वो दियान नहीं देते हैं और कुछ गलत खा पी लेते हैं तो उस समय उनको जो ultimately होती है वो food poisoning की बजासे होती है और food poisoning में क्या होताए कि कभी-कभी तो व्यक्ति की जो तवियत है वो काफी खराब हो जाती है उस इसमें कि उल्टी मिटली पेशेंट को आती है। इसमें कि उल्टी पेशेंट को continue यानि multiple जो है नोजिया और vomiting के episode आते हैं तो उसमें भी ये problem आ सकती है। इसमें पेशेंट में fever की complain भी रहती है मतलब कि fever जैसा उनको लगेगा। इसके अलावा light headache रहेगा मतलब कि उनको सर में दर्द रहेगा हलका हलका और vertigo जैसी समस्या रहेगी चक्कर आएगा। rapid pulse rate मतलब जो उनकी जो pulse rate है वो घटया बढ़ सकती है तो ये बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है। दोस्तों इसके अलावा dry mouth रहेगा यानि कि dehydration शुरू हो जाएगा क्योंकि जब भी vomiting आएगी बार बार तो समय क्या होगा कि body के अंदर पानी की जो कमी है वो होने लगेगी और यहाँ पर feed dehydration जो है start हो जाता है। साथी chest में pain लगेगा एक अजीब सी बेचैनी रहेगी सीने में दर्ध होगा और कभी-कभी patient को ulty करने के बाद में excess sleepness की problem आएगी। तो ये क्या है nausea vomiting के sign और symptoms हो जाते हैं। गाइज अब हम बात करेंगे इसके treatment की के अगर इस तरह की problem किसी को आती है और वो अपने doctor के पास जाते हैं तो फिर doctor उनको कौन सा SI treatment है जो उनको देते हैं और इनके कौन-कौन से medication जो है चलाए जाते हैं doctor के दौरा तो गाइज नोजिया और vomiting के जो reason है हमने वो देखे तो उसी आधार पे इनका क्या है treatment क्या जाता है मतलब इन सब चीजों के base पर ही इसका जो है इलाज किया जाता है तो सबसे पहले अगर हम बात करें इंडाइजेशन के case की कि अगर किसी patient को इंडाइजेशन की बजहाद से ultimately हुई है यानि nausea vomiting हुआ है तो उस condition में क्या होगा कि उसका जो treatment रहेगा डॉक्टर उनको कैसे treatment करेंगे इसको थोड़ा समझ लेते हैं तो उस समय उनको tablet periset md अब periset md क्या है इसका brand name है जिसके अंदर होगा ondansetron 4 mg की मात्रा में तो ondansetron क्या उल्टी और मितली को रोकने वाली medicine है ये एक anti-matic medicine है तो ये क्या काम करेगी कि ये उल्टी और मितली को रोकने का काम करेगी और ये जो tablet है वो सुभा और साम डॉक्टर दे सकते हैं तो ये जो treatment रहता है वो हमेशा डॉक्टर की सलहा से रहेगा यहां आपको वीडियो को देखकर कोई treatment नहीं करना है ये वीडियो सरिफ study के हिसाब से है और आपको जानका देने के हिसाब से बनाए गया है दूसरा जो बात होगी capsule razo D दिया जाएगा इसको अब capsule razo D अगेन इसका brand name है जो की entric coated rabiprazole sodium के capsule होते हैं अब rabiprazole sodium क्या करता है कि ये gastric को खतम करने वाली medicine होती है और ये 20 mg की strength में रहेगा और इसको domperidon के साथ में है मतलब ये D का मत domperidon वी है इसके साथ में तो ये एक combination medicine हो जाती है जो की again gastric को खतम करती है और ultimitli को रोकने का काम करती है यहाँ जो domperidon है ये मितली को खतम करने का काम करता है जबकि rabiprazole sodium gastric को खतम करता है तो ये जो capsule चलेगा वो खाली पेड सुभा साम चलेगा मतलब maximum तो इसको खाल ही दिया जाएगा साम को मतलब खाना खाने के दो घंटे बाद इसके अलाबा अगर हम बात करें सीरप के case में तो सीरप pen top mps चलेगा अब सीरप pen top mps के अंदर क्या रहता है कि इसके अंदर होता है pentraprazole जो की दो चम्मच सुभा दूपेर साम अब यहाँ जो है तीनो टाइ रहता है तो यह medicine चलेगी in digestion के case में कि अगर किसी को अपच हुई है खाना हजम नहीं हुआ है और उस बज़े से ultimately आ रही है तो फिर इस तरह का treatment जो है doctor कराते हैं अब बात आती है कि अगर यह treatment किसी patient का चला और उनको आराम नहीं है तो फिर उनको कैसे आराम मिलेगा तो इस के लिए थोड़ा सा समझ लेते हैं तो अगर यह treatment देने के बाद patient को आराम नहीं होता है तो फिर उस condition में उनको injection दिये जाएंगे जिसमें rentek काफी famous है 2 ml के ampoule आते हैं जिसमें rented in 50 mg होता है मतलब इसकी जो strength है वो 50 mg रहेगी अब इस injection को patient की mass PC यानी IEM या फिर drip में डाल कर लगाया जा सकता है तो लगाया जा सकता का मतलब यह है कि यह patient की condition पर depend रहेगा कि उनको IEM देना है या फिर drip के अंदर देना है दोस्तो इसके अलाबा यह injection चलेगा pariset 2 ml जिसके अंदर ondansetron होगा तो ondansetron हमने यहां देखा यह tablet चले थे वड़ गाईज जब patient को जल्दी आराम नहीं होता है तो tablet नहीं दिया जाते हैं उस condition में उनको injection दिया जाते हैं और यह सिरा मार्ग से दिया जाएगा सिरा मार्ग मतलब IV तो यह IV दिया जाएगा intravenous तो यह जो है आपके डॉक्टर की सलह से रहेगा अब दोस्तों क्या होता है कि अगर किसी को nausea vomiting लंबे समय है तो हो सकता है उनको dehydration भी हो सकता है तो जैसे किसी को बहुत ज्यादा उल्टी आ रही है और उल्टी आते आते जब patient doctor के पास पहुंसता है तो उनकी condition काफी खराब हो जाती है उस समय उनको dehydration हो जाता है dehydration का मतलब निर्जली करन यानि पानी की कमी हो जाती है सरीर के जिससे क्या होता है, कि उनके जो body के अंदर पानी की कमी हो जाती है, मतलब कि dehydration हो जाता है, इसको ठीक किया जा सके, मतलब पानी की कमी को पूरा किया जा सके, तो यह जो है doctor RL लगाते हैं, या फो another DNA लगाते हैं, और इस तरह से इनको पूरा किया जाता है, अब बाता आती है कि किसी को उल्टी हुई और पानी की कमी हो गई उसके लिए भी हमने मतलब डॉक्टरने ट्रीट्मेंट दिया अब अगर पेशेंट को पेट दर्भ की सिकायद भी आ रही है इसके साथ में मान लिजे पेशेंट की कम्प्लेन है कि उसको पेट दर्द भी हो रहा है तो उस समय क्या होगा कि injection aquadol spas अब ये क्या है brand name है spas मतलब इसका जो indicate कर रहा है कि जो spas मरोलन बगेरा होती है उसके लिए ये medicine है जिसके अंदर generic जो इसका नाम है diclofenic and dicyclomene तो ये जो injection है वो IEM लगाये जाएगा पेशेंट को और इसके साथ साथ 0-doll spas acyclophenic and drotavirin की जो tablet है वो भी दिये जा सकते हैं तो यहां थोड़ा सा समझ लेते हैं diclofenic pain को खतम करेगा dicyclomene पेट में होने वाली एठन मरोलन है उसको खतम करेगा क्योंकि जब पेशेंट को उल्टी होती है तो उस समय आतों में एठन मरोलन चलती है और इस एठन मरोलन को ठीक करने के लिए dicyclomene जो है काफी अच्छी medicine होती है दोस्तों यहां फिर next जो tablet रहेगी वो 0-doll spas रहेगी काफी famous रहती है इसके अंदर अगेन acyclophenic होता है drotavarin होता है तो acyclophenic जो है pain के लिए होता है और drotavarin जो है एठन मरोलन के लिए होता है तो दोनों ही लगवग same medicine है तो यहां पर doctor या तो इसको दे सकते हैं या फिर इसको दे सकते हैं तो यह doctor के हिसाफ से रहेगा medication और patient की जरौश से रहेगा अब patient को nausea vomiting travel sickness की बज़े से हुआ है या motion sickness की बज़े से हुआ है तो उस समय tablet amikind जिसके अंदर procol for amazine milate होता है जो कि मुँ में रखके चूसने वाले tablet होती है वो दी जाती है और अगर किसी lady को pregnancy के दोरा nausea vomiting की दिक्कत आ रही है माल लिजिए lady pregnant है और उनको फिर nausea vomiting आ रहा है तो उस condition में क्या होगा कि tablet pre-dox जिसमें कि doxilamines succinate होता है और साथी pyrodoxin होती है और folic acid रहते हैं तो ये tablet उनको एक गोली रात को सोते वक्त दी जाएगी तो डॉक्टर ये उनको उनकी जरुत के साब से एक गोली या दो गोली जिस तरह से होगा वो सोते वक्त या सुबह साम उनको दे सकते हैं तो ये treatment रहेगा सिर्फ डॉक्टर की सलहा से और दोस्तो इस तरह से अगर आप medical student है या आप कोई degree diploma कर रहे है या आप कोई local practitioner है तो इस तरह से knowledge के लिए ये वीडियो है और इससे आपको काफी help मिलेगी आपकी जो knowledge है वो काफी बढ़ेगी दोस्तो अब next जो है tablet avomin अब avomin के अंदर क्या होता है promethazin, tacolate होते हैं तो ये जरुवत के हिसाब से दी जाएगी और अगर फिर भी pregnant lady को आराम ना हो तो उस condition में yon 12 plus यानि vitamin B1, B6, B12 के जो ampoule आते हैं injection के ये उनको IM यानि की mass species में लगाए जाएगे और ये रोजाना एक injection लगाये जाएगा patient की need के हिसाब से मतलब उनको कितनी जरुवत होती है इसके साथ ही injection perinorm ulti के लिए बहुत ही असरदार होता है जिसके अंदर meto chlorpamide होता है जो की 2 ml के ampoule आते हैं तो ये भी दिया जा सकता है और दोस्तो इसके अलावा injection rantidine यानि की rantag जरुवत के हिसाब से दिया जाएगा अगर किसी को ज़्यादा ulti हो रही है और जरुवत पल रही है तो उस तरह से ये जो है ulti मितली का treatment रहता है और पानी की कमी को पूरा करने के लिए normal dextrose line या फिर dextrose 5% की drip patient को लगाई जाती है तो ये सारी चीजें जो है patient की condition पर depend करती है और patient की जरुवत के हिसाब से doctor देते हैं तो दोस्तो ये जो वीडियो है वो इसलिए बनाया है ताकि आपको इसके बारे में एक जानकारी मिल सके और आपको पता चल सके कि nausea vomiting क्या होता है तो उमीद है दोस्तो ये वीडियो आपके लिए helpful रहेगा और ऐसे ही unique medicine study series के वीडियो देखने के लिए आपके अपने channel unique medicine को subscribe करके रखें bell icon को press कर दें जिससे आपको आने वाली वीडियो के notification भी समय समय पर मिलते रहें और इस वीडियो को अपने साथी students group में share करना बिल्कुल न भूले जिसे उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके दोस्तों आप से मिलेंगे ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए safe रहें अपना ख्याल रखें जैहिन बंदे मात्रों